नमस्ते, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप? गुड न्यूज के साथ आज फिर कुछ जोश बढ़ाने वाली कहानियां आपके लिए लेकर आया हूं। Desh ki Baat सुनाने आया हूं, क्योंकि दुनिया में अगर सबसे लाजवाब और बेमिसाल कुछ है तो वो है मेड इन इंडिया हौसला। यह हौसला किसी चीज से हार नहीं मानता, यह हौसला हर मुश्किल पर भारी पड़ता है। साधारण लोगों के लिए इस हौसले को पंख लगे होते हैं और वो बहुत लंबी उड़ान भरते हैं। Bihar के Darbhanga जिले में कुछ लड़के हैं जो आजकल ईंट इकट्ठा कर रहे हैं। भैया एक नहीं, दो नहीं, हजारों ईंट, घर घर से ईंट। जानते हैं इन ईंटों का वो क्या करेंगे? चलिए आज का जो मुद्दा है वो इस किस्से को सुनाने के बाद ही बताऊंगा। देखिए Darbhanga के इन लड़कों की ईंटों वाला हौसला।
घर घर से ईटा लाएंगे।
अरे अपन ईटा, अपन एगो ईटा हमको दीजिए। हम यहाँ कार्य का शिलान्यास का घोषणा किए हैं कि मिथिला का जनता
कैसे Darbhanga में AIIMS नहीं बन सकता? एक ईंट तबीयत से तो लाओ यारों।
घर घर से ईटा लाएंगे, Darbhanga AIIMS बनाएंगे। अपन ईटा
Darbhanga की फिजाओं में इस वक्त ये नारा बुलंदियों पर है। घर घर, गली गली, सड़क दर सड़क आम आदमी की अलख गूंज रही है।
अरे Darbhanga AIIMS बनाना होगा।
माहौल उम्मीदों की रोशनी से गुलजार है। अपने शहर में AIIMS बनेगा, बूढ़े बाबूजी का बेहतर इलाज होगा। मां की तबीयत ठीक नहीं रहती, बड़े डॉक्टर साहब एक बार देख लेंगे। इसलिए हर द्वार, हर दरवाजे की कुंडी खटकाई जा रही है। बस एक ईंट देने की ख्वाहिश जताई जा रही है। नए Darbhanga के सपने के साथ युवा ब्रिगेड ड्यूटी पर है। एक एक ईंट जुटाएंगे, Darbhanga में AIIMS बनाएंगे।
जो AIIMS का ईंट का जो मुहिम है ये गांव-गांव घर-घर नहीं है, पगडंडी पगडंडी चलेगा। हम प्रत्येक घर में जाएंगे, प्रत्येक गांव में शिलान्यास करने का काम करेंगे और पूरे गांव के लोगों का आह्वान करेंगे और इस फील्ड भरने का काम करेंगे, फिर से शिलान्यास करेंगे और AIIMS बनवाने का काम करेंगे।
घर घर से ईटा लाएंगे।
जज्बे से लबरेज हैं युवा, जोश हाई है। Darbhanga को सहारे की दरकार नहीं, खुद ही बदलेंगे तकदीर। सड़क पर पसीना बहाएंगे, हर घर जाएंगे। Darbhanga ही नहीं, पूरे मिथिलांचल के हर एक आंगन से ईंट जुटाएंगे। Darbhanga में AIIMS को कागज से जमीन पर लाएंगे।
आवाज सिर्फ सदन में नहीं, कागज पे नहीं उठना चाहिए। आज दो हज़ार पंद्रह में घोषणा के बावजूद अन्य राज्यों में AIIMS बन सकता है, अन्य जिलों में AIIMS बन सकता है, तो क्या हमारे यहाँ जहाँ का स्वास्थ्य व्यवस्था सबसे बद से बदतर है वहाँ क्यों नहीं बन सकता है?
हर घर एक ईंट का अभियान उस आम आदमी की पुकार है जो चाहता है कि फिट और हिट रहे। जब वो बीमार पड़े तो झोला छाप डॉक्टर नहीं, AIIMS जैसे प्रतिष्ठित संस्थान में हो उसका इलाज। उसकी तीमारदारी में लोग दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई नहीं जाएंगे, Darbhanga में ही उनका मुकम्मल इलाज हो जाए।
हम लोगों की एक ही मांग है कि Darbhanga AIIMS चालू हो। जैसे लोग जाते हैं दिल्ली AIIMS में अपना इलाज कराने के लिए, गरीब हो, यदि हम देखते हैं जिस आपदा में हम लोग गुजरे हुए थे, इस आपदा में देखेंगे कहीं स्वास्थ्य व्यवस्था ठीक नहीं था। इस स्वास्थ्य व्यवस्था को ठीक करने के लिए और Darbhanga में AIIMS बनाने के लिए हम लोगों का ये रथ यात्रा निकला हुआ है।
सच पूछिए तो Darbhanga का AIIMS अभियान अकेले Darbhanga का नहीं है। मिथिलांचल के बीच बसा Darbhanga अब भी मेडिकल हब है। पूरा मिथिला प्रदेश यहां भरोसे के इलाज के लिए आता है और यही नहीं, नेपाल से भी लोग इलाज के लिए Darbhanga आते हैं। यहां AIIMS जैसे बड़े संस्थान का होना कई लाख लोगों के लिए सबसे बड़ी good news होगी।
अरे घर घर से
इस इलाके में AIIMS बहुत ज़रूरी है। एक सुंदर सा चिकित्सीय संस्थान हो जहां पर लोगों का सम्यक इलाज हो सके। जो आवश्यक आवश्यकता है लोगों की, उसमें तो भोजन, वस्त्र, आवास के बाद स्वास्थ्य और उसके बाद शिक्षा है। तो स्वास्थ्य बहुत ही आवश्यक है, इसलिए Darbhanga में AIIMS की बहुत महती आवश्यकता है। यहाँ जितना जल्दी AIIMS बन जाएगा तो इस इलाके का बड़ा सा कल्याण होगा। बहुत बड़े इलाके के लोग इस AIIMS से लाभ उठाएंगे और जो देहात में जो बीमार पड़ेगा वह डी एम सी एच आएगा, वहाँ से रेफर करेगा तो यहाँ AIIMS में जाएगा या सीधे कोई AIIMS में जाएगा। जहाँ स्पेशलिस्ट रहेंगे वहाँ इलाज होगा। इस इलाके की जो बीमारी होगी उसका रिसर्च होगा। AIIMS में सिर्फ इलाज नहीं होता है, वहाँ अनुसंधान भी होता है।
AIIMS बनाने को लेकर Darbhanga में सब एक हैं, कहीं कोई सियासत नहीं, सबकी एक सोच, सबकी एक जुबान। युवा मोर्चा संभाले हैं तो सालों से Darbhanga में लोगों को सेहतमंद रख रहे डॉक्टर भी उनके साथ हैं।
हम लोग खुश नहीं हैं बल्कि बहुत खुश हैं। Darbhanga में AIIMS का आना हम लोगों के लिए जस्ट यूँ समझ लीजिए कि एक बहुत बड़ी वरदान के रूप में होगा। चाहे हमारा शिक्षा जगत हो, चाहे हमारे मिथिलांचल और इसके जितने भी नेबरिंग स्टेट्स हैं और साथ ही नेबरिंग जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं Darbhanga के, साथ ही ने, नेपाल का जो तराई क्षेत्र है उन लोगों के भी जितने पेशेंट हैं उन लोगों के एक उच्च स्तरीय ट्रीटमेंट की व्यवस्थाएं यहाँ निश्चित रूप से शुरू होगी, जो काफ़ी लाभदायक होगा।
सभी डॉक्टर्स बहुत ही खुश हैं और सभी बड़ी बेसब्री से इसका इंतज़ार कर रहे हैं कि जल्द से जल्द AIIMS का Darbhanga में शिलान्यास हो और बनकर तैयार हो, जिससे कि यहाँ की जनता को और आसपास के सभी ज़िलों के जनता को उच्च स्तर की इलाज उपलब्ध यहाँ हो सके और उन्हें इस सब के लिए जो दिल्ली जाना पड़ता है उसकी ज़रूरत ना पड़े।
अब बात आपके जहन में आ रहे सवाल की कि जिसमें आ रहा होगा कि Darbhanga में AIIMS बनाने का ऐलान तो हो ही गया है। बात सौ टके सही है, Darbhanga में भी AIIMS की बिल्डिंग बनेगी, लेकिन इसमें देर हो रही है। इंतजार की घड़ियां अक्सर बेचैन कर देती हैं। लोग चाहते हैं कि ऐलान के शब्द जमीन में ईंट के तौर पर जम जाएं।
AIIMS तो समझिए Bihar के लिए भी और उत्तर Bihar के लिए तो वरदान है, क्योंकि उत्तर Bihar से मैं मिथिलांचल से लेके कोसी अंचल तक और तराई क्षेत्र जो नेपाल का है उसके लिए यह विशेषज्ञ पूर्ण जो जांच होती है, जिसमें हाईएस्ट रैंक का जांच हो, उसको यहाँ प्राप्त करने का यह पहला ऐसा साधन आ रहा है जो किसी ने हर तरह के रोगी को सुविधा होगी और आदमी को यहाँ से दिल्ली या और जगह दौड़ना नहीं पड़ेगा। यह सचमुच में उत्तर Bihar के लिए यह एक अमूल्य चीज़ है।
देरी पर नाराजगी के ये बोल आक्रोश से कम, उम्मीद से ज्यादा जुड़े लगते हैं। साल बीतने से क्या हुआ, आस का पंछी अभी उड़ा नहीं है। और जब हाथ शहर के नौजवानों का हो तो AIIMS की ईंट तो पड़नी ही है। चलिए अब आपको दिखाते हैं कि Darbhanga में AIIMS निर्माण में देरी कहां हुई। Darbhanga का AIIMS प्रोजेक्ट अब तक कहां पहुंचा। दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह के बजट में पटना के बाद राज्य में एक और AIIMS बनाने की घोषणा हुई। Darbhanga मेडिकल कॉलेज के कैंपस में ही AIIMS बनेगा। उसके बाद अस्पताल के लिए दो सौ एकड़ जमीन का आवंटन हुआ। पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस को Bihar चुनाव से पहले केंद्रीय कैबिनेट ने एक हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए के सात सौ पचास बेड वाले इस प्रोजेक्ट को मंजूरी दे दी।
नाउम्मीदी की चादर ओढ़कर ये लोग भी चाहते तो सो जाते, लेकिन इन युवाओं ने ये नहीं किया, क्योंकि ये किसी की जिम्मेदारी पर उंगली उठाने से पहले खुद जिम्मेदारी उठा रहे हैं। गांव, शहर, इलाके में Darbhanga में AIIMS बनाने के लिए हर एक घर से एक ईंट मांग रहे हैं। सुपौल से Ramchandra Mehta, good news today.
यह मुद्दा मेरे दिल के बहुत करीब है। पिछले डेढ़ साल से मैं कोविड के लिए लोगों को बेड दिलाते दिलाते समझ गया कि कितने अस्पतालों की हमें जरूरत है। मैं ये नहीं कहता कि हमने तरक्की नहीं की, हम सधे कदमों से हिम्मत के साथ बहुत आगे बढ़े हैं, लेकिन थोड़ा किया है और थोड़े की जरूरत है। शायद यही सोचकर Darbhanga में AIIMS बनाने का ये अनूठा बीड़ा इन लड़कों ने उठाया है। उन्हीं से समझते हैं कि इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है। Darbhanga में AIIMS बनना तो तय है, सरकार ने ऐलान भी कर दिया है, फिर हर घर से एक एक ईंट जुटाने की जरूरत क्यों पड़ी? हमारे साथ जुड़े हुए हैं आदित्य और अविनाश। अविनाश, क्यों हर एक घर से एक एक ईंट जुटाने की जरूरत क्यों पड़ी?
आ, सबसे पहले तो सर पूरे Darbhanga वासी, पूरे मिथिला वासी के तरफ से मैं आपको आ, बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि आपने हमारे AIIMS के मुद्दा को उठाया। सर, हर घर से ईंट जुटाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि आज़ादी के सत्तर साल बाद हम जिस Darbhanga जिला में रहते हैं उस Darbhanga जिला का आबादी पचास लाख है, मधुबनी जिला का आबादी पचास लाख है और एक डी एम सी एच है, एकमात्र Darbhanga medical college and hospital है जो उन्नीस सौ पच्चीस के दशक में ही बना था, जब इस देश में बहुत सारे जिला में हॉस्पिटल नहीं हुआ करता था। आज की स्थिति ये है कि इस डी एम सी एच पे नेपाल की तराई क्षेत्र से लेके इर्द गिर्द के दस डिस्ट्रिक्ट के लोग डिपेंडेंट हैं, जिसके इमरजेंसी में आपको एक रुई तक, रुई का बंडल तक नहीं मिलेगा। सर, दो हज़ार पंद्रह में हमारे जो तत्कालीन वित्त मंत्री थे उन्होंने घोषणा किया कि पूरे देश में आठ AIIMS का निर्माण होगा। हम लोगों में हौसला जगी, मिथिला के लोगों में हौसला जगी कि हमारे यहाँ भी स्तरीय स्वास्थ्य सेवा मिलेगा। लेकिन आज की स्थिति परिस्थिति ये है कि उस आठ AIIMS में से सात AIIMS या तो चालू हो गया है या पार्शियल फंक्शन है। कुछ दिन पहले एक देवघर AIIMS भी चालू हुआ, लेकिन आज भी Darbhanga AIIMS के लिए एक इंची जमीन का अधिग्रहण नहीं हुआ है। मैं आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से, चूंकि आपने सर कोरोना में बहुत अच्छा काम किया और हम लोगों के रोल मॉडल भी हैं, हम लोग भी चाहते हैं कि हमारे गरीब जनता को जो इस इलाके में जो रहते हैं, जो डी एम सी एच पे डिपेंडेंट हैं, उन्हें स्तरीय स्वास्थ्य सुविधा मुहैया कराया जाए।
और सर, हमारे जो सांसद होते हैं, हमारे जो विधायक होते हैं, उनके पास अगर आप जाइएगा तो पर डे रोजाना आपको दो चार आवेदन दिल्ली में AIIMS में इलाज करवाने के लिए मिलता रहेगा। तो ये जो आवेदन की जो संख्या है, हम चाहते हैं वो कम हो। हमारे इलाके में जो हेल्थ की जो क्राइसिस है वो ख़त्म हो। पब्लिक हेल्थ सिस्टम जो पूर्णतः ध्वस्त हो गई है, उसके लिए हमें लगता है AIIMS की ज़रूरत है। लेकिन हमारे जनप्रतिनिधि सिर्फ घोषणा करने की बात रखते हैं और वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो हमें लगा कि ये गांधीवादी मुहिम के तरीके से आप सबकी मदद से, आप तमाम मीडिया बंधु चैनल की मदद से हम इस मुहिम को उठाएंगे और जनता की मुहिम को सरकार तक पहुंचाने का काम करेंगे, ईंट के माध्यम से, घर घर से ईंट लाने के माध्यम से, तो हो सके सरकार सुने और हमारे इलाके में AIIMS बने।
बहुत कमाल का थॉट है। मैं आपको बताना चाहता हूँ आदित्य अविनाश, मेरे मैं जब नागपुर में पढ़ता था तो मेरे साथ Darbhanga के भी छात्र थे, राकेश सिंह, मुझे अभी भी याद है, अगर वो आज गुड न्यूज़ चैनल देख रहे होंगे तो आज वो देख पाएंगे। मैं Bihar बहुत दफ़ा गया हूँ, सीतामढ़ी, आरा, Darbhanga, सब जगह मैं बहुत करीबी ढंग से मैंने इन जगहों को देखा है। और मेरा मानना है कि यहाँ पर वो जो आप जिसकी कोशिश कर रहे हैं, ऐसे अस्पताल होने बहुत ज़रूरी हैं। कोरोना के दौरान और अभी भी अगर देखें कि बहुत सारे लोग आज भी मुंबई आते हैं और उनको अलग अलग हम दूसरे स्टेट्स में भेजते हैं इलाज के लिए। पर जो आपने मुहिम उठाई है, जब Darbhanga में AIIMS आएगा, आपके द्वारा इकट्ठी गई हर एक ईंट जिसमें इतना प्यार भरा हुआ है, उस उस ईंट के साथ जब वो अस्पताल बनेगा तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग एकदम तंदुरुस्त होके आपको दुआएं देंगे। लेकिन मेरा सवाल ये है कि ये आपको थॉट कहाँ से आया? लेकिन पैसे भी तो आप इकट्ठे कर सकते थे।
सर, जहाँ तक बात है कि दो हज़ार पंद्रह में ही AIIMS घोषित हो गया था और छः साल बीत चुके हैं, बट अब तक जो है शिलान्यास नहीं हो सका, एक ईंट भी नहीं गिरा। आ, करीब दो सौ एकड़ ज़मीन था जो कि जिसका अधिग्रहण होना था, फिर उसमें बहुत सारा इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट होना है, तो एक AIIMS बनने में ही चार साल लगता है और उससे पहले छः साल अब तक बीत चुका है। तो हमें ये पता था कि दो हज़ार पंद्रह में जो घोषित AIIMS है इसको बनते बनते तीस पैंतीस लग जाएगा। तो हमारे लिए सबसे ज़रूरी है, AIIMS एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इसमें ये तो नहीं हो सकता कि हम डॉक्टर ला के देंगे। तो हमने ये सोचा कि क्या हम सरकार को जगा सकते हैं, और सरकार को जगाने का एकमात्र रास्ता हमें ये दिखा कि गांधीवादी विचारधारा से हम जनता को पहले जगा दें, अगर जनता जाग जाएगी तो सरकार जाग जाएगी। तो हमने इसको इस तरीके से किया कि सरकार ने छह सालों में अगर एक ईंट नहीं गिराया है शिलान्यास के लिए, तो अब जनता जो है वो खुद शिलान्यास करेगी और जनता खुद शिलान्यास करेगी और उसके लिए हमने जनता से ही घर घर जाकर, हमारे एम एस यू सेनानी, मिथिला स्टूडेंट यूनियन के सेनानी घर घर जाकर गांव-गांव में ईंट मांग रहे हैं और उन ईंटों को जमा कर रहे हैं। और आगामी आठ सितंबर को, अगले आठ सितंबर को हम उसी Darbhanga AIIMS के साइट पर, जो कि प्रस्तावित जगह है, वहाँ पे हम शिलान्यास करेंगे और वो जनता शिलान्यास होगा। ये हमारा काम है।
बहुत अच्छा है। You know आपने आ, बोलते हैं कि एक आप एक ऐसा स्टैंडर्ड सेट कर देते हो लोगों के लिए कि आप सिर्फ सरकार से मदद मत मांगिए कि भैया हमारे यहाँ पे हमने वो विधायक हैं, ये हमारी सरकार है, वो करेगी, वो जो कर रही है वो कमाल का कर ही रही है। लेकिन जब जनता अपने कंधों पर वो जिम्मेदारी ले लेती है तब जो रास्ते होते हैं और आसान बन जाते हैं। मैंने पिछले सोलह से अठारह महीनों में सीखा है और ज़िंदगी के बड़े बहुत सारे नए जो मैं अध्याय अभी भी सीख रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, मुझे सीखने को मिला और I think आप लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं। लेकिन you know Aditya Avinash, ये एक बड़ी इम्पॉर्टेंट जो मेरा सवाल है कि AIIMS बनाने के लिए बहुत बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, बहुत बड़ा, और एक uh, एक दिन या एक महीने का काम तो है नहीं है, तो इतना लंबा चलेगा आपका हौसला, आपको इस बात का विश्वास है?
जी, हम लोग कहते हैं, हमारा कहना यही है, जब तक AIIMS के भवन की ढलाई नहीं तब तक ढिलाई नहीं। तो हमने ये अपना एक वादा रखा है कि जब तक AIIMS के भवन का ढलाई नहीं हो जाएगा, यहाँ पे लोगों का इलाज चालू नहीं हो जाएगा, तब तक हम अपना ये अभियान लगातार जारी रखेंगे। हमारा काम ये नहीं है कि हम डॉक्टर भर्ती कर देंगे, भवन निर्माण कर देंगे, ये काम नहीं है। हमारा काम है लगातार पहले तो ये एक अभियान शुरू करके शिलान्यास करना, जनता को जगाना, सरकार को जगाना, और जैसे फिर से ये प्रक्रिया शुरू होती है तो अगले चार सालों तक जब तक ये पूर्ण रूप से निर्माणाधीन नहीं हो जाता, निर्माण नहीं हो जाता है और AIIMS चालू नहीं हो जाता है, तब तक हम लगातार अन्य मतलब अन्य विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से दबाव बनाए रखेंगे, अपना काम करते रहेंगे।
बहुत कमाल की बात है। You know all the best Avinash, Aditya, और आप सभी दोस्तों को बहुत मैं मैं दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आपने इतनी बड़ी मुहिम शुरू की है। आप जल्द कामयाब होइए, जल्द से जल्द अपने Darbhanga में एक कमाल का AIIMS ले आइए और फिर देखिए आपके जरिए कितनी जानें बचती हैं। धन्यवाद, thank you so much.
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
क्या होता है कि हम सब अपनी दिक्कत, अपनी परेशानियां, अपनी प्रॉब्लम्स के बारे में सोचते हैं, लेकिन दूसरे के बारे में कभी नहीं सोचते। पर अगर देश के युवा इन लोगों जैसी सोच रखने लगे तब इस मिशन को कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता, और दिल से कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। लेकिन जैसा मैंने आपसे कहा कि ऐसा नहीं है कि हमारे देश ने इस मामले में तरक्की नहीं की। हमारे जो डॉक्टर्स हैं उनका रुतबा दुनिया के कोने कोने में फैला हुआ है।
हमारे कोरोना वायरस ने दुनिया भर में हिंदुस्तान का नाम ऊंचा किया है और देश का जो सबसे बेहतरीन अस्पताल माना जाता है AIIMS. जानते हैं कि वो बेस्ट क्यों है, लोगों का विश्वास क्यों है? देखिए, यकीनन आपका सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा।
यह इमारत नहीं, जीवन बचाने वाला मंदिर है। इस इमारत पर लोगों को इतना भरोसा कि इसे विश्वास का सेंटर कहा जाता है। यहां गरीब से गरीब व्यक्ति का इलाज होता है, यहां अमीर से अमीर आदमी का इलाज होता है, यहां इलाज के लिए विदेश से लोग आते हैं। जी, ये All India Institute of Medical Science यानी AIIMS है। साठ सालों से ज्यादा समय से देश की हेल्थ को दुरुस्त करता आ रहा है AIIMS. लेकिन क्या आप जानते हैं कि किसी ने एक बार ना नहीं किया होता तो देश का पहला AIIMS दिल्ली में नहीं, कोलकाता में होता। लेकिन सिर्फ एक ना ने देश के पहले AIIMS को कोलकाता से दिल्ली शिफ्ट कर दिया। ये नो कहने वाले थे पश्चिम बंगाल के तत्कालीन मुख्यमंत्री विधान चंद्र रॉय और इस पहले AIIMS का प्रस्ताव रखने वाली थी देश की पहली स्वास्थ्य मंत्री राजकुमारी अमृत कौर। आम से लेकर खास तक के विश्वास के जिस सेंटर को आप देख रहे हैं, ये राजकुमारी अमृत कौर की कोशिशों का ही नतीजा है। राजकुमारी अमृत कौर की कोशिशों के बाद उन्नीस सौ बावन में AIIMS की आधारशिला रखी गई और इस AIIMS को ऑटोनॉमस यानी स्वायत्तता देने के लिए उन्नीस सौ छप्पन में संसद में एक्ट पास किया गया और देश को पहला AIIMS मिला। सत्ताईस जनवरी उन्नीस सौ इकसठ को AIIMS की पहली बिल्डिंग का उद्घाटन इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने किया। संसद में AIIMS के लिए प्रस्ताव रखते वक्त राजकुमारी अमृत कौर ने कहा था,
मैं ये कहना चाहूंगी कि ये बहुत ही आश्चर्यजनक होने वाला है। ये एक ऐसी घटना होगी जिस पर भारत को हमेशा गर्व रहेगा और मैं चाहती हूँ कि भारत इस पर गर्व करे।
तब से लेकर आज तक बेहतर इलाज का दूसरा नाम है All India Institute of Medical Science यानी ए आई I am S यानी AIIMS, जिस पर गरीब मरीजों से लेकर बड़े बड़े वी वी I P अपने इलाज पर आंख मूंद कर भरोसा करते हैं।
AIIMS को स्थापित हुए हुए लगभग पैंसठ साल हो चुके हैं और हेल्थ केयर में AIIMS सबसे ऊपर रहा है। जितने भी सर्वेज हुए हैं पिछले बीस पच्चीस साल से, जब से सर्वे शुरू हुए हैं, AIIMS हमेशा नंबर वन रहा है, चाहे वो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस रही हों, चाहे वो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस रही हों।
और क्योंकि ये एक गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है, इसलिए लोगों को इस तरह भरोसा थोड़ा ज़्यादा हो जाता है कि यहाँ पे किसी तरह का कमर्शियल इंटरेस्ट नहीं होता। दूसरा, यहाँ पे हर तरह की सुविधा अवेलेबल है जो कि बेस्ट ऑफ इंस्टीट्यूशंस में अवेलेबल होती हैं, ना केवल हिंदुस्तान में बल्कि वर्ल्ड वाइड। इसलिए हेल्थ केयर में AIIMS एक अपना नाम बना चुका है और इसीलिए लोगों को इसके ऊपर इतना भरोसा है।
हिंदुस्तान का AIIMS अपने इलाज और रिसर्च के लिए जाना जाता है। रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट और दूसरी तरह की इमरजेंसी की स्थिति में मरीजों को गोल्डन आवर में इलाज के लिए पहला ट्रॉमा सेंटर इसी AIIMS में बना। इजराइल की तर्ज पर बना यह सेंटर अब तक कई कीर्तिमान बना चुका है। तीन अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को देश का पहला हार्ट ट्रांसप्लांट AIIMS में ही किया गया। AIIMS ने देश को रोबोटिक सर्जरी करने का भी तरीका दिया।
व्यस्तता की प्रॉब्लम ज़रूर है और हम हर व्यक्ति को उतना इलाज नहीं दे पाते हैं जितना हम चाहते हैं, इसलिए हर डॉक्टर और हर व्यक्ति जो यहाँ काम करता है एक अपने लेवल पे एक इसको ट्रायाज बोलते हैं, कोशिश करता है कि आइडेंटिफाई कर पाए कि कौन से मरीज को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है और इस तरह सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद लोगों को अलग से पहले प्रायोरिटी दी जाती है। इसका ये मतलब नहीं है कि बाकी लोगों का इलाज नहीं होता, इलाज कोशिश ये की जाती है कि सबको उतना इलाज दिया जा पाए जितना दे सकते हैं।
सिर्फ दिल्ली के AIIMS में इतने डिपार्टमेंट की बात आप सुनेंगे तो सोच में पड़ जाएंगे, AIIMS का दायरा कितना बड़ा है। आज AIIMS में बयालीस डिपार्टमेंट और सात सेंटर चल रहे हैं, जिसमें कुल एक हजार पंचानवे फैकल्टी की पोस्ट हैं। दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बीस में AIIMS ने चौवालीस लाख चौदह हजार चार सौ नब्बे मरीजों का इलाज ओ पी डी में किया। दो लाख अड़सठ हजार एक सौ चौवालीस मरीजों को एडमिट कर इलाज किया गया और इसमें से दो लाख सात सौ सात सर्जरी की गई। अभी AIIMS की बेड की क्षमता दो हजार सात सौ बानवे है। आने वाले कुछ दिनों में इसमें करीब पांच सौ बेड्स जुड़ने वाले हैं।
We are suffering from a rare disease, तो हम पहले मणिपाल हॉस्पिटल में करा रहे हैं अपना ऑपरे मतलब जो भी चल रहा है हमारा डेढ़ साल से। सो, वहाँ पे ऑब्वियसली हमारे रेगुलर कंसल्टेशन के बाद we felt that symptomatically improve नहीं हो रही condition, so we thought AIIMS being the best hospital in India, we should take a second opinion.
Yeah, the doctors are really good. They, uh, I really feel कि हाँ, they are experienced. So now we are hopeful कि maybe जो डेढ़ साल से नहीं हुआ शायद अब वो ठीक हो जाए।
डॉक्टर ने कहा ठीक हो हो जाएगा, दवाई अभी चलेगी।
AIIMS पे भरोसा है?
हाँ हाँ भरोसा है जी।
AIIMS पे भरोसा है आप लोगों को? और कहीं से सुनकर आए हैं,
नहीं, पहले से जानते थे जी।
यहाँ इलाज कराते रहे?
जी
पहले का अनुभव कैसा रहा?
बढ़िया रहा तभी तो लाए।
हाँ, इलाज बढ़िया हो रहा।
क्या कहा डॉक्टरों ने?
डॉक्टरों ने कहा धीरे धीरे ठीक हो जाएगा।
आपको भरोसा है यहाँ इलाज होगा तो ठीक हो जाएंगे आप?
भरोसा है, तभी आए हैं यहाँ।
अब भरोसा भी लिए तो इतने दूर से आए हम दीदी।
क्या कहा डॉक्टरों ने?
डॉक्टर ने कहा कि लखनऊ में दवाई कराए तो कम आए, हम कहे और ठीक हो जाइए, लेकिन कहा था कि धीरे धीरे आराम होए, दवा से नहीं है।
उम्मीद है?
अब आसत की नहीं आई दीदी, अब देखा।
हमारी बहन के इलाज कराने आए थे, यहाँ विश्वास है, डॉक्टर अच्छे हैं इसलिए हमसे।
एम्स पे भरोसा है आपको?
एम्स के एक्सटेंशन से जाहिर है फायदा होगा, क्योंकि हर हिंदुस्तानी को बेहतर इलाज का हक है। ये इलाज उसे अच्छा और सस्ता मिलना चाहिए। इसी ख्याल से दिल्ली वाले एम्स की तरह अब देश के दूसरे शहरों में एम्स बन रहे हैं, चल रहे हैं, बेहतरीन इलाज मुहैया करा रहे हैं, जिस पर मरीज को, उनके परिजनों को और इंसानियत को भरोसा है कि हां, एम्स है तो मुमकिन है।
पिछले साठ सालों से एम्स लोगों को नया जीवन दान दे रहा है। मेरे ठीक पीछे दिखाई देने वाले इस इमारत को जान बचाने वाला मंदिर भी कहते हैं। यहाँ अमीर से अमीर और गरीब से गरीब लोगों का इलाज होता है और यही कारण है कि देश ही नहीं बल्कि दुनिया भर के लोग यहाँ पर नया जीवन पाने की उम्मीद से आते हैं। दिल्ली से कैमरा पर्सन अजय कुमार के साथ शिवांगी ठाकुर, जी एन टी।
आज बड़े बड़े प्राइवेट और सरकारी अस्पताल खुल चुके हैं, लेकिन आज भी जो सामान्य वर्ग है उसका विश्वास है एम्स, और इस विश्वास के पीछे है लंबे समय से करिश्मा कर रहे इसके डॉक्टर्स। मुझे याद है कि जब मैं कोरोना के दौरान बेड्स ढूंढ रहा था या फिर जब माइग्रेंट्स को मैंने उनके घर भेजा, तो उनको जो भी तकलीफें आई फिजिकली, उनके मेडिकली, किसी की मदर बीमार थी, किसी के ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी थी, किसी के हिप रिप्लेसमेंट, नी रिप्लेसमेंट, बहुत सारी सर्जरीज की प्रॉब्लम थी। क्योंकि इनके पास मेरे नंबर थे तो इनके फ़ोन आने शुरू हुए कि सर आपने हमें घर तो भेज दिया है, लेकिन अब आप हमें मेरी माता जी का इलाज करवाइए, मेरे बच्चे का इलाज करवाइए। तब मुझे सिर्फ एक ही नाम याद आता था, एम्स। वहाँ बहुत सारे डॉक्टरों से मैं जुड़ा, इन लोगों को उनके पास भेजा और आज जो रिजल्ट्स आए हैं, मुझे लगता है कि अगर मुझे कभी भी कोई प्रॉब्लम दिखती है, मुझे एक ही शब्द याद आता है, वो एम्स, क्योंकि उसके डॉक्टर्स ने इतना साथ दिया, इतने पॉजिटिव और इतने बढ़िया रिजल्ट्स आए कि आज वो सब लोग अपने घरों में ठीक होकर बैठे हुए हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं कि दिल्ली से आगे कहां कहां तक एम्स अस्पताल पहुंच चुके हैं।
AIIMS का मतलब सच्चे और अच्छे इलाज की गारंटी है। ये गारंटी ही लाखों और करोड़ों लोगों को खींच लाती है। लोग दौड़े चले आते हैं AIIMS, जीवन की आशा में विश्वास की डोर पकड़े। उनके दिलो दिमाग में एक बात फिट है, AIIMS है तो इलाज मुमकिन है, AIIMS है तो भरोसा है, AIIMS है तो सांसों की आस ज्यादा है। देश में अस्पतालों की तादाद लगातार बढ़ रही है। सरकारी, प्राइवेट अस्पताल हर साल खुल रहे हैं। देश सेहतमंद बनाने की मुहिम चल रही है। लेकिन इस बीच सरकारी अस्पतालों में लगी ये लंबी कतार बताती है कि सस्ते और भरोसे के इलाज की कितनी जरूरत है। ऐसे में किसी सूबे या शहर को AIIMS मिल जाए तो वो ये मान लेता है कि भगवान खुद चलकर आ गए हैं। तभी तो AIIMS में देरी शहर के युवाओं को बेचैन कर देती है, उनकी भावनाएं बेकाबू कर देती है। वैसे AIIMS जैसे संस्थान पूरे देश की जरूरत है, इससे इनकार नहीं। तभी तो इसके विस्तार की कोशिशें दो हज़ार तीन में पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार से ही की जाती रही। दो हज़ार तीन में एन डी ए की सरकार की अगुवाई कर रहे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना लॉन्च की। इसके तहत AIIMS की तर्ज पर देश भर में छह सुपर स्पेशलिटी अस्पतालों की घोषणा की। योजना का उद्देश्य सस्ती और विश्वसनीय स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धि में होने वाली गड़बड़ी को ठीक करना और मेडिकल पढ़ाई की गुणवत्ता बढ़ाना था। हालांकि एक साल बाद हुए चुनावों में एन डी ए सत्ता से बाहर हो गई और यू पी ए सरकार में आ गई, जिसके बाद यू पी ए ने इस प्रोजेक्ट पर मुहर लगाते हुए छह AIIMS को मंजूरी दे दी। इस तरह देश में दिल्ली के अलावा छह और AIIMS की बुनियाद का रास्ता साफ हो सका, जिसके बाद भोपाल, भुवनेश्वर, जोधपुर, पटना, रायपुर और ऋषिकेश में AIIMS वजूद में आए। दो हज़ार बारह दो हज़ार तेरह तक आते आते इन संस्थानों में मेडिकल के रेगुलर पाठ्यक्रम शुरू हो गए। इन छह AIIMS के अलावा सोलह और AIIMS पर काम चल रहा है। इससे जुड़ा एक बयान पूर्व स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने दिया था। आंकड़ों के मुताबिक दूसरे और चौथे चरण में उत्तर प्रदेश के रायबरेली और गोरखपुर AIIMS, जबकि आंध्र प्रदेश के मलकानगिरी में AIIMS बनना था। जून दो हज़ार इक्कीस तक तीनों AIIMS शुरू होने थे।
पांचवें चरण में पंजाब का बठिंडा AIIMS, असम का गुवाहाटी AIIMS, हिमाचल का बिलासपुर AIIMS, तमिलनाडु का मदुरई AIIMS, Bihar में Darbhanga AIIMS और जम्मू कश्मीर में जम्मू और कश्मीर AIIMS शुमार हैं। इन सभी AIIMS का काम दो हज़ार इक्कीस से लेकर दो हज़ार पच्चीस तक खत्म हो जाना है। छठे चरण में झारखंड के देवघर AIIMS और गुजरात का राजकोट AIIMS है, जिसका काम दो हज़ार बाईस में मुकम्मल होना है। सातवें चरण में तेलंगाना के बीवी नगर में, आठवें चरण में हरियाणा के मनेठी में AIIMS का काम पूरा होना है। इसमें बीवी नगर में दो हज़ार बाईस तो हरियाणा में दो हज़ार तेईस तक काम पूरा होना है। सवाल सरकार की साख का नहीं है, बल्कि अच्छे इलाज का है, जिस पर जनता का हक है। सुविधाएं मिलें, सहूलियतें बढ़ें और ये फिक्र AIIMS की मौजूदगी से दूर होनी तय है। Bureau report, good news today.
बीस सालों के करियर में सौ फिल्में करके कितने भी अवार्ड जीतकर उतनी खुशी नहीं मिलती जब आप एक जीवन में वो बदलाव लेके आते हैं।
बातें सुन लो मेरे भाई, अच्छी बातें सुन लो मेरे भाई। वक्त मुश्किल और हालात कठिन, लेकिन सब बुरा है ऐसा भी कहाँ है। उम्मीद के वरक में लिपटी छोटी छोटी खुशियां रोज आपके दरवाजे पर दस्तक देंगी और आऊंगा मैं भी आपसे करने कुछ अच्छी बात, रोज सुबह सिर्फ good news today पर।
Good news today, नई उम्मीद जगाने वाला हिंदी न्यूज चैनल।
चाय पर बातें बनती भी हैं और बिगड़ती भी।
लेकिन चर्चा भी तो चाय पे होती है।
चलिए कुछ ऐसी ही खबरें हम लेकर आएंगे तमाम शहरों की आपके लिए चाय की चुस्कियों के साथ, हम पांच के साथ जीएनटी पर। जीएनटी यानी।
पर मैं तो कहूंगा कि कोविड में सिर्फ AIIMS ही नहीं, देश के सभी स्वस्थ कर्मियों ने एक सैनिक की भूमिका निभाई है। अपनी जान की बाजी लगाकर हम सब की रक्षा की है। अब मैं आपको गढ़चिरौली के जंगलों में ले जा सकता हूं। वहां बड़े बड़े अस्पताल तो नहीं है, लेकिन वहां एक रक्षक है। देखिए रिपोर्ट और सलाम कीजिए उनके हौसले को।
प्रेम हवा में उड़ रहा धुआं नहीं, प्रेम इंसान को इंसान से जोड़ने वाला सिर्फ रिश्ता नहीं, प्रेम इंसान की तय सरहदें नहीं जानता। प्रेम प्रकृति से एकाकार होने का नाम है। प्रेम प्राणी मात्र से प्रेम करने का नाम है।
प्रकाश आमटे पचास सालों से इस आनंदवन में इंसान और जानवरों के बीच प्रेम बांट रहे हैं। उन्मुक्त, अविरल, अनथक सिलसिला चलता जा रहा है। दूसरों की मदद के लिए उम्र की नहीं, उमंग की दरकार होती है। बाईस साल के युवक प्रकाश आमटे माडिया जमात की सेवा करते करते आज बहत्तर साल के हो चुके हैं। एम बी बी एस पत्नी मंदाकिनी आमटे ने शादी के सिर्फ तीन दिन बाद इंसान को इंसान से जोड़ने का जो सिलसिला शुरू किया, वो उम्र के इस पड़ाव पर भी जारी है, अनथक। बाबा आमटे का गढ़ चिरौली वाला आनंदवन गुलजार है। बेटे प्रकाश आमटे पचास साल से जुड़े हुए हैं एक धुन के साथ, एक लय में, एक ही मकसद, एक ही जीवन के ध्येय के साथ। किसी ने कहा है कि अपने लिए जिए तो क्या जिए, ऐ दिल तू जी जमाने के लिए। बाबा आमटे के बेटे और बहू इन बोलों के हीरोज हैं। लोग जंगल से शहर की चकाचौंध वाली रोशनी की तरफ भागते हैं। प्रकाश आमटे शहर से जंगल की ओर चले, उसे गुलजार करने, आदिवासियों की जिंदगी रोशन करने।
ये थी और एक बार लोगों का विश्वास में निर्माण हो गया कि ये अपने भले के लिए आए, तो फिर थोड़ा आसान हुआ, थोड़ा आसान आया। या यहाँ हम लोगों में जैसे जो लोग कहते हैं कि फ्रस्ट्रेशन जिसको कहते हैं हम लोग, कि इतना सब छोड़ के हम यहाँ जंगल में आए और जिनके लिए आए वही लोग आपके अपने पास नहीं आ रहे। तो इसके लिए हमने उल्टा सोचा, मतलब पॉजिटिव थिंकिंग जैसे कहते हैं वो उसको आजकल उसको पॉजिटिव थिंकिंग, ये चुनौतियाँ है, इसलिए शायद हम लोग उसमें उनके जो गलतफहमियाँ है या उनका अविश्वास दूर करने में हमारी प्रयास कम पड़ रहा है, तो इसलिए हम लोग ज़्यादा प्रयास किया, उनकी संस्कृति का अभ्यास किया और उसके बाद में फिर लोगों का थोड़ा थोड़ा विश्वास, लोगों का विश्वास भाषण देने से नहीं पैदा होता। सीरियस पेशेंट आया और वो चलते हुए पैदल वापस गया है, बस यही कारण उनको विश्वास फैलाने में, और वो माउथ टू माउथ पब्लिसिटी होती है, यहाँ तो बाकी कोई दूसरा साधन नहीं था। फिर लोगों ने अस्पताल का प्रचार किया और इस तरह से ये चुनौतियों का हमने सामने किया।
साथ ही साथ निभाना, प्रकाश आमटे के साथ मंदाकिनी इसी भाव से जुटी हुई हैं। माडिया जमात की सेवा में समर्पित हैं। वो बाकी दुनिया को भी जानती हैं, लेकिन जिसे सबसे ज्यादा पहचानती हैं वो हैं माडिया जमात के लोग। मंदाकिनी मां की तरह हैं, उनके दर्द को सबसे करीब से पहचानने वाली।
बाद में दवाखाने में जो लोग आने लगे उनकी उनको खाना खिलाना चालू हो गया, तो फैमिली बढ़ते गई। आगे जाके स्कूल चालू हुआ तो स्कूल को लड़कों को खाना खिलाना है, तो वो मेस बड़ा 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 होते गए, मल्टीप्लाई हो गया।
मल्टीप्लाई होते।
फिर बाद में हमारे जो स्टूडेंट हैं तो उनको भी हमने पढ़ाया और उनको बताया कि खाना कैसे पकाते हैं।
जीवन को जान, जंगल और माडिया जमात को समर्पित करने वाले प्रकाश आमटे और मंदाकिनी आमटे ने पूरे इलाके की सूरत बदल दी है। मुफ्त इलाज, मुफ्त शिक्षा, मुफ्त राशन, प्रकाश आमटे कहां से लाते हैं इतना पैसा? कैसे चलता है ये काम? ये सवाल बस इसलिए कि हिंदुस्तान को एक नहीं कई आमटे दंपत्ति चाहिए जिनका सरोकार सिर्फ जान से जान का हो, उसमें कहीं कोई भेद ना हो, चाहे रजिया हो या राधा। सेवा का वृक्ष बहुत फलदार होता है क्योंकि उसमें इजाफा पैसे से नहीं, नेक नियति से होता है। गढ़चिरौली का हेमलकसा इसका उदाहरण है। बाबा आमटे ने हेमलकसा में उन्नीस सौ उनचास में लोक बिरादरी प्रकल्प की स्थापना की थी। इसके बाद उन्नीस सौ पचहत्तर में एक छोटा सा अस्पताल बनाया गया जिसमें मेडिकल की अच्छी सुविधा उपलब्ध करवाई गई, जिससे डॉक्टर प्रकाश और उनकी पत्नी डॉक्टर मंदाकिनी ने ऑपरेशन भी किए। डॉक्टर दंपति ने सांप बिच्छू के काटे जाने का इलाज किया, जिसकी वजह से ज्यादा से ज्यादा आदिवासी लोग इलाज के लिए इनके पास आने लगे। इसके अलावा आमटे दंपति ने उन्नीस सौ छिहत्तर में हेमलकसा में एक स्कूल की स्थापना की। बाबा आमटे के सपने बेटे प्रकाश आमटे की आंखों में समाये हैं। उन्हें पूरा करने की जिद है। प्रकाश आमटे के लिए उम्र सिर्फ अंक है, जिसका सिर्फ उन पर असर होता है जो सिर्फ अपने फायदे के लिए जीते हैं, उन पर नहीं जो दूसरों के फायदे के लिए जीते हैं। प्रकाश आमटे दूसरों के लिए जीते हैं, इसलिए इन पर उम्र नहीं, कुछ करने का जज्बा ज्यादा असर रखता है। Good news today के लिए हेमलकसा, गढ़चिरौली, महाराष्ट्र से पंकज खेलकर।
उम्र के जिस पड़ाव पर लोग थकने लगते हैं, तब डॉक्टर आमटे फ्रंट लाइन पर लड़ रहे हैं। आइए सीधे उनसे बातचीत करते हैं। उनकी पत्नी मंदाकिनी आमटे भी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इतने सालों से आप दोनों आदिवासियों की सेवा में लगे हैं। इस लंबे सफर में चुनौतियां तो बहुत आई होंगी आपके लिए।
आ, सबसे मतलब आ, बड़ी चुनौती ये थी कि पचास साल पहले जब पिताजी हमें यहाँ ले आए और हम दोनों डॉक्टर थे, और ऐसा उनकी परिस्थिति देखने के बाद ऐसा लगा कि इनके लिए हम कुछ आरोग्य के लिए सेवा करें, लेकिन ये नहीं मालूम था कि आदिवासियों, माड़िया जनजाति इसको कहते हैं, इनका सिविलाइज लोगों के ऊपर विश्वास नहीं था, ये मालूम नहीं था। तो सबसे बड़ी चुनौती चुनौती ये थी कि उनका विश्वास कैसा उनको अपने बारे में पैदा करे। और दूसरा था ये लैंग्वेज, माड़िया जो है वो बोली भाषा है और मराठी और हिंदी से उसका कोई मेलजोल नहीं जमता, तो वो वो चुनौती दूसरी थी। तीसरी चुनौती थी कि यहाँ बिजली नहीं थी। अस्पताल तो हमने शुरू किया तो झाड़ के नीचे, लेकिन धीरे धीरे छोटी सी बिल्डिंग बनाई, फिर फिर थोड़ा सा बड़ा अस्पताल बनाया, लेकिन इन्वेस्टिगेशन कुछ नहीं, सिर्फ क्लिनिकली जो डायग्नोसिस कर सके, अंदाजा से जैसे बोलते हैं हम लोग, उससे पेशेंट को ट्रीट करना। यहाँ से अच्छी दवा अच्छे अस्पताल में भेजना इतना इसलिए मुश्किल था कि ये अलापल्ली से सत्तर किलोमीटर आखिरी में रास्ता नहीं था, ट्रांसपोर्ट की कोई सुविधा नहीं थी। तीसरा यह था कि आदिवासी के पास कपड़े नहीं थे, तो ऐसे लोग शहर में जाने के लिए कैसे थे, पैसे का तो सवाल ही नहीं था। तो ये शुरू शुरू में ये चुनौती ये थी,
पहले तो कभी सोचा ही नहीं था कि ऐसा कुछ करना पड़ेगा करके। नॉर्मल लाइफ हम लोग जी रहे थे कि ऐसा लगा कि अपना घर परिवार संभालेंगे, लेकिन यहाँ आने के बाद यहाँ की दिक्कतें जब पता चला तो कॉमन मेस और कॉमन फैमिली हो गई हमारा। बाद में दवाखाने में जो लोग आने लगे उनकी उनको खाना खिलाना चालू हो गया, तो फैमिली बढ़ते गई। आगे जाके स्कूल चालू हुआ तो स्कूल को लड़कों को खाना खिलाना है, तो वो मेस बड़ा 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 होते गए, मल्टीप्लाई हो गया।
मल्टीप्लाई होते
फिर बाद में हमारे जो स्टूडेंट हैं तो उनको भी हमने पढ़ाया और उनको बताया कि खाना कैसे पकाते हैं, तो उनको सिर्फ दाल दाल मालूम, दाल भी नहीं, चावल मालूम था और उसके साथ में कुछ तो भी ये करना है, क्या बोलते हैं अपन, तो हाँ हाँ कुछ तो भी उसके साथ खाने के लिए बनाना है, तो उतना ही उनको मालूम था।
मीट के पीछे।
तो यहाँ का खाना खा के उनको पता चला कि ऐसे अलग अलग प्रकार का खाना बनता है, ऐसे व्यंजन बनते हैं, और धीरे धीरे वो सब एरिया में फैल गया और सबके घर में अलग अलग तरह से व्यंजन बनने लगे।
आपके पिता बाबा आमटे ने आनंदवन स्थापित किया और आप डॉक्टरी पढ़ रहे थे। क्या आपने कभी यह सोचा कि आपको भी उसी राह पर चलना है जो बाबा आमटे की थी? आदिवासियों के लिए आजीवन सेवा का प्रण, कमाल है।
हाँ, जब लोग हम लोग पढ़ते थे, मतलब उस समय इतनी कंपटीशन नहीं थी, हम दोनों को मेडिकल कॉलेज में प्रवेश तो मिल गया, तब तक दोनों का, मैं और विकास मेरा बड़ा भाई था, हम एक ही साथ में पढ़ रहे थे। हम दोनों ने निर्णय लिया था कि बाबा का आनंदवन का काम आगे बढ़ाएंगे। और जैसा एम बी बी एस का एग्ज़ाम दिया फाइनल, बाबा के दिमाग में पता नहीं पहले से होगा आदिवासियों के प्रति कुछ उनके सहानुभूति होगी या उनके वजह से उनकी समस्या के बारे में उनको पता भी होगा, तो वो पिकनिक के नाम पे पिकनिक के नाम पे भमरागढ़ लेके आए, आनंदवन से भमरागढ़। और बाद में असल में आदिवासी की जब परिस्थिति दिखाई तो वो बेचारे सचमुच में जंगल पे डिपेंडेंट थे, जैसे जंगली जानवर होते। माल न्यूट्रिशन, कुपोषण का कुछ भी कहो आप, सालों से वो शिकार करते थे या कंदमूल खाते थे, तो उसका तो प्रमाण कम हो गया था। आ, किसका रिकॉर्ड नहीं था, कोई स्कूल नहीं थी, बर्थ रिकॉर्ड नहीं, डेथ रिकॉर्ड नहीं। और सबसे हमको आश्चर्य ये लगा कि हमारे जैसे सिविलाइज लोगों को देख के वो डर के जंगल में भाग जाते थे। तो ये सब देखने के बाद बाबा आमटे मतलब मेरे पिताजी से बोले कि अभी कुष्ठ रोगियों का काम तो अच्छा चल रहा है, लोगों तक तो पहुंच भी गया है, इनके लिए भी कुछ करना चाहिए। जैसे बाबा ने ऐसे कहा तब मेरा निर्णय हुआ। टर्निंग पॉइंट किसी के लाइफ में जाता है तो वो पिकनिक मेरे लाइफ का टर्निंग पॉइंट था।
आप आदिवासियों के लिए सिर्फ डॉक्टर ही नहीं थे, उनकी शिक्षा का भी आपने पूरा इंतजाम किया, स्कूल भी खोले।
लोगों का विश्वास समय लगा, लेकिन जब विश्वास में उनमें पैदा हुआ तो फिर बाकी समस्याएं लेके वो लोग आने लगे, खुद होके आने लगे कि हम लोग मजदूरी भी करे जाते, लोग पैसे देते नहीं, शोषण हो रहा है मतलब हमारा, और जिसको राइट्स के बारे में उनको मालूम नहीं था। दो साल के बाद में वो बाकी समस्याएं आरोग्य से छोड़ के बाकी समस्याएं बताने लगे। फिर मेरे साथ में हमारे साथ में एक सौभाग्य से बाबा की प्रेरणा से एक चार पांच वॉलेंटियर्स आए थे, वो अपनी नौकरी छोड़ के आए थे। नाम भी मैं शायद काफ़ी मशहूर है उनके लिए भी, पहले पहले से मेरे साथ में काम करते। पूना से विलास मनोहर थे, गोपाल फडनीस थे, प्रोफेसर थे, रिजाइन करके आए, और पांचाल थे मराठवाड़ा से, अलग अलग जगह से आए, लेकिन यहाँ एक ही मकसद से आए थे। तो सभी ने डिसाइड किया कि इनको इनके राइट्स के बारे में पता चलना चाहिए, इसलिए स्कूल की स्थापना करना आवश्यक है। तो सेवेंटी सिक्स में शायद ढाई साल बाद ढाई साल बाद हमने यहाँ स्कूल स्टार्ट करने का निर्णय लिया। गांव जाके लोगों को बताने लगे कि आप अपने बच्चे भेजिए, तो लोगों के दिल में फिर से शक पैदा हुआ कि ये बच्चे यहाँ से ले जाएंगे, अपने घर रखेंगे, वापस हमको भेजेंगे कि नहीं पैदा, या जंगल से जाते वक्त या किसी ने जंगली जानवर ने हमला किया या सांप ने काट लिया तो फिर जिम्मेदार कौन रहेगा। तो काफ़ी सारे शंका है उनके मन में थी। हमारे वॉलंटियर्स उनको समझाने गए।
अच्छे से अपना अपना परिवार संभाल रहे हैं और ये बहुत बड़ा परिवार हो गया कि इन लोगों को हम आ, कभी सोचा ही नहीं था कि हम लोगों का देख के, हम लोगों से पढ़ के ये लोग इतना आगे जाएंगे। आज हमको बहुत अच्छा लगता है कि बहुत सारे लड़के, दस बारह लड़के यहाँ से डॉक्टर होके निकल गए, वकील बने, टीचर्स तो काफ़ी बने और धीरे धीरे और हर हर एक फील्ड में जाने का लोग सोच रहे हैं। अभी तीस दो साल पहले एक को आई I I T में एडमिशन मिला, अभी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन के लिए बहुत सारे लड़के लड़कियां यहाँ ट्राई कर रहे हैं, नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है कि ये सारा परिवार आगे आगे बढ़ते जा रहा है, उनमें डेवलपमेंट हो रहा है।
बहुत अच्छे। You know, उम्र के इस पड़ाव पर आप दोनों बिल्कुल फिट एंड फाइन दिख रहे हैं और इतने काम के बीच खुद के लिए समय निकाल पाना बहुत मुश्किल है। कैसे कैसे समय निकाल पाते हैं आप?
विदाउट इलेक्ट्रिसिटी बाईस साल रहे। अब तो बाद में टेलीफोन आया, इसके बाद में वाईफाई है, अभी सोशल मीडिया आ गया, तो हम दोनों को उसमें इंटरेस्ट नहीं है। मैं ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता जवाब देने के सिवाय, बाकी सोशल मीडिया में ज़्यादा कोई मैं कभी उसमें ऐसा है। लेकिन बच्चे लोग उसका इस्तेमाल करके ज़्यादा लोगों तक तो पहुंच सकते हैं, उनकी समस्याएं जल्दी लोगों तक तो पहुंचा सकते हैं। और अच्छी तरह से दोनों बेटे और बहू ये काम आगे बढ़ा रही है। और उनकी जो बेटे हैं, ये फोर्थ जनरेशन हो गई बाबा की, कि जो यहीं रह के पढ़ रही है, उनसे जानवरों से लगाव है, आदिवासी के साथ मराठी मीडियम, ये भी एक बड़ी मतलब हमारे बहू ने हिम्मत किया है कि वो खुद इंग्लिश मीडियम में पढ़ी है और अपने बच्चों को यहाँ आदिवासी के साथ पढ़ा रही है। बहुत बड़ा वैसे देखा तो सेक्रीफाइस ही है, लेकिन बड़े खुशी से उन्होंने रखा है, यहीं पे उनके साथ में आदिवासी साथ बच्चे पढ़ रहे हैं। और यहाँ के जो एटमॉस्फेयर है सेवा का, एनिमल के लिए जो प्यार है, तो वो सब हम दोनों के साथ ही रहते हैं। दादा दादी में बेटे और बहू काम में रहते हैं।
डॉक्टर आमटे, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, धन्यवाद। You know, हमारे बीच ऐसे अनगिनत लोग हैं जो अपने बारे में बाद में सोचते हैं और दूसरे के बारे में पहले। ये ये मुश्किल नहीं है। कभी किसी की मदद करके देखिए, बहुत सुकून मिलता है।
मुझे याद है कि मैं खुद you know acting किया, बहुत सारी फिल्में की, बहुत हिट हुई फिल्में अलग अलग भाषाओं में, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, अमराती, चाइनीज, हॉलीवुड, कई फिल्में की, अवार्ड्स बहुत सारे मिले। और मुझे लगा कि शायद जो मैंने किया है ज़िंदगी में यही मेरा सबसे आ, मेरा बड़ा पड़ाव है। मुझे बड़ी खुशी मिलती थी उसको देखकर। लेकिन जब कोरोना के दौरान मैंने लोगों से जुड़ना शुरू किया, उनकी मदद करनी शुरू की, उनके चेहरे पर वो मुस्कान देखनी शुरू की, तो जितनी मुझे खुशी मिली, मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहता हूं कि बीस सालों के करियर में सौ फिल्में करके, कितने भी अवार्ड जीत कर उतनी खुशी नहीं मिलती जब आप एक जीवन में वो बदलाव लेके आते हैं। अभी मैं चलता हूं, कल फिर भारत की नई बात के साथ होगी आपसे मुलाकात। जय हिंद।